दोस्तो टाइगर जंगली बिल्लियों की एक महतपुर्ण सरे से है इसकी एक बार ही बड़े बड़े जानवरों की धूल चटा सकते हैं क्या आपने कभी टाइगर को मगरमच का शिकार करते देखा है या फिर बड़े भालू के साथ घमासान होते हुए अगर नहीं देखे है तो बने रहिए इस वीडियो के साथ क्योंकि आज आपको बाग से जुड़ी कुछ हैरान कर देने वाले वीडियो दिखाने वाले हैं दोस्तो टाइगर एक ऐसा जानवर है जो विपरीत परिस्तियों में भी जिन्दा रह सकते है और शिकार करने के लिए इस जून की जरूरत भी नहीं होती बलकि अकिला ही बड़े शिकार कर सकता है वैसे बाग के पंजे अंदर की और मुड़ी हुई होती है पर शिकार करते स समय ये पंजे 10 सेंटिमीडर तक बाहर निकल आते है इससे शिकार दबोचने और उनकी शरीर को नोचने में आसानी होती है इसके शरीर के जो काले निशान होते है ये निशान ज्एपनी के लिए मदद करता है आपको हैरानी जरुर होगी हर टाइगर के शरीर पर बनने जी अपने आप में यूनिक होते है टाइगर बहुत फुर्तिला और टाकदवर होता है जिसके चलते किसी भी शिकार को आसानी से दबोच सकता है बाग की नजर जबरदस होती है जो अंधरे में भी आसानी से देख सकते है दोड़ते समय इनका शरीर किसी इस्प्रिंग की भाती काम करता है और वे आसपास से गुजर रहे किसी भी जानवर को जाने नहीं देता अगर टाइगर को कोई शिकार दिख जाता है तो बिना समय गवाय ही हमला कर देता है और कुछ ही पल में पकड़ कर खा जाता है दोस्तो बाग हपते में एक बार शिकार के लिए निकलता है इसकी एक खासियत ये भी है कि ये एक बार में 40 किलो तक मांस खा सकता है अपनी शिकार करने की कुशलता और बेहद मांसाहरी होने की वज़र से इसको खाद श्रिंखला के उपर रखा जाता है गलती से अगर कोई जानवर इसके इलाके में आ जाए तो इनका बचने की उम्मिद ना के वराबर होती है शिकार करने में इनको महरत हासिल है इसके कारण किसी भी बड़े से बड़े जानवर को धराशाई कर सकते है टाइगर पेड़ो पर भी चर सकते है पर जादा तर ये इसका इस्तमाल नहीं करते क्योंकि इनके शिकार जमिन पर ही होते है पर जब बाग की भोक बरदाश्ट नहीं होती और शिकार नहीं मिलता तो पेड़ू पर चढ़कर ये शिकार करने से पीछा नहीं हटते जमिन पर रहने वाला कोई भी जानवर जब टाइगर से बचने के लिए पेड़ू पर चढ़ता है तो टाइगर भी जीद के चलते पेड़ पर चड़ने लगता है और किसी भी कीमत पर वे शिकार करके ही दम लेता है जंगलों में कई बार तो इनको बचने के लिए खतरनाग जानवरों से लड़ना पड़ जाता है कई बार तो इनका सामना मगरमच जैसे खतरनाग जानवरों से हो जाता है और मगरमच से अपनी साहस और ताकत के दम पर उनके शिकार को छीन लेता है तब मगरमच भी कुछ नहीं कर पाता यहाँ एक टाइगर अपने शिकार से हाथाफाई हो रहा है इतने में एक मगरमच मौका पाते ही टाइगर के नजदीक तक पहुँच जाता है और टाइगर को पकड़ने के लिए बड़ा सा मौ खोलता है पर समय रहते टाइगर इसको देख लेता है और शिकार को लेकर वहाँ से भाग जाता है जंगल के दूसरे बड़े शिकारी चीता और ऐसे ही जानवर जो टाइगर के हाथ से बचने ही पाते तेंद्वे चूपने में माहिर होते है और इनके सुनने की शम्ता भी लाजवाब होती है इसके चलते चोटे से चोटे आवाज को भी सुन सकता है पर टाइगर के आगे इसकी भी नहीं जलती जंगलों में आप तक पता नहीं कितने तेंदुए को टाइगर अपना शिकार बना चुका है एक हमले में तो मादा तेंदुआ अपने बच्चे को छोड़ कर भाग जाता है क्योंकि नहीं भागने पर वे भी टाइगर के हाथ मारा जाता बेशक टाइगर ताकतवर, खतरनाक और बहादूर जानवर होता है ये काफे खुबसूरत जानवर भी है इसकी कला को दूसरे कोई भी जानवर कौपी नहीं कर पाते इसकी शरीर के ये धारिया सिर्फ इनको खुबसूरत नहीं बनाती बलकि इन धारियों की मदद से ये जाडियों में आसानी से छुपकर शिकार पर नज़र रख सकता है टाइगर कभी भी अपने शिकार के लिए हिच की चाते नहीं है इसकी नुकिले दाद शिकार को फाड़ने में मदद करता है इसकी ताकत का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते है कि एक बार से ही हम इनसानों की जान तक ले सकती है और जानवरों की तो हड़िया चूर चूर कर देता है शिकारी जानवर अकसर अचानक से हमला बोल देता है ये गुन टाइगरों में भी पाई जाती है कई बार तो ये जाडियों में छिप जाता है और मौका मिलते ही पास से गुजर रहे जानवरों पर हमला बोल देता है बड़े जानवरों का शिकार करना टाइगरों के लिए मुश्किल काम नहीं होता है ये बीना समय गवाये ही शिकार पर हमला करता है और सिधा गर्दन पर हमला करता है और दम घोट कर शिकार को मार देता है यहाँ आप देख सकते हैं यह दुनिया के बड़े और ताकतवर किसमे की जंगली गाय है पर टाइगर इसकी गर्दन पर हमला कर आसानी से मारने में सबल हो जाता है इस क्लिक में आप देख सकते हैं कैसे ये अकेला टाइगर इस भैस को मारने पर तुला हुआ है पुरा भैस के जोण मिलकर इस पर हमला करने लगता है अब जोण के आगे टाइगर की नहीं चलती और मजबुरन पिछे हटना पड़ता है यहां आप देख सकते हैं कि एक जंगली सुवर को बड़ ही आसानी से मार देता है जंगर में टाइगरों को जोण में शिकार करते देखना दुरलब है क्योंकि इनको खुद ही अपनी ताकत पर पूरा भरोसा होता है टाइगर ताकतवर होने के साथ साथ फुर्तिला भी होता है कई बार तो शिकार करने की जीद में ये पेडो पर भी चड़ जाते है यहां इस बंदर को पकड़ने के लिए पेडो पर चड़ जाता है सामनेते हैं टाइगर रात के अंधरे में ज़्यादा सक्रे रहते है पर हर बाग ऐसे नहीं होते दोस्तो टाइगर एक अच्छे तैराग भी होते है और पानी में डुपकी लगा कर शिकार भी आसानी से कर सकता है टाइगर बच्छवन से ही अपने मा के साथ तैरना सिकते हैं पानी में पाए जाने वाले खतरनाक मगरम से भी आसानी से मुकाबला कर सकता है इसकी औसतन जीवन 15 साल की होती है इस टाइगर की उम्र 19 साल हो चुका है अब इसमें जवानी जैसी पूर्ती और ताकत नहीं रही इसके चाल से ये बात साब जलक रही है दोस्तों जादा तर टाइगर जवानी में ही इसी न किसी दुरगटना में जीवन गवा देता है बहुत ही कम ऐसा होता है जो बुड़े होकर मरता है दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही आपको है वीडियो कैसा लगा कमेंड करके जरूर बताए और वीडियो को लाइक शेर करे और अगर चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद